हेलो एवरीवन, CommerceAdhhyan में देखेंगे Cost Accounting में Operating Costing जो चैप्टर है ये उसका क्वेश्चन नंबर टू है। बच्चे ने रिक्वेस्ट की है कि ma'am please question number two, three and four को भी डिस्कस करें। ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, बहुत ही आसानी से आ जाएगा। आपको कहाँ पर प्रॉब्लम आ रही होगी। क्वेश्चन में कहा है जो कॉस्ट पर किलोमीटर फाइंड आउट करना है वो आपको स्टैंडिंग चार्जेस का अलग से करना है और वेरिएबल चार्जेस के लिए अलग करना है। तो वहाँ पर आप मिस्टेक कर सकते हैं कि दोनों अलग अलग जो कॉस्ट है वो सही नहीं आ रही होगी आपकी, ठीक है। लेकिन टोटल कॉस्ट तो ईजीली आ जाएगी। इस वीडियो में हम देखेंगे साथ में टोटल कॉस्ट इसकी, ठीक है, और one by one standing charges का कॉस्ट पर किलोमीटर क्या आएगा, ठीक है, एंड वेरिएबल चार्जेस अगर दिया है तो ऑपरेटिंग कॉस्ट पर किलोमीटर कैसे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन को रीड करेंगे हम अच्छे से, हर एक पॉइंट को क्लियर करते जाएंगे, उसके बाद इसको हम सॉल्व करेंगे। तो अच्छे से समझने के लिए वीडियो के साथ इन तक बने रहिएगा, हर एक पॉइंट आपको क्लियर हो जाए। स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। The road transport company which keeps a fleet of lorries shows the following information. यहाँ पर दी हुई हैं इंफॉर्मेशन उस रोड ट्रांसपोर्ट कंपनी की। So kilometre run for April, ये जो डिटेल्स है ना अप्रैल मंथ की हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो किलोमीटर है वो जो ट्रांसपोर्ट कंपनी है उसका जो व्हीकल है वो कितने किलोमीटर रन कर रहा है अप्रैल में, थर्टी थाउजेंड किलोमीटर, ठीक है बच्चे। कितने किलोमीटर, थर्टी थाउजेंड किलोमीटर, ये किलोमीटर है, याद रखिएगा। वेजेस ऑफ अप्रैल की बात करें कि वेजेस पे अप्रैल में जो खर्च किया गया है वो है four thousand rupees, petrol eight thousand rupees, original cost of vehicle two lakh rupees and depreciation to be allowed at twenty five percent per annum on original cost, ठीक है। तो ओरिजिनल कॉस्ट पर ये जो दिया हुआ है इसी पे ट्वेंटी फाइव परसेंट आपको डेप्रिसिएशन चार्ज करना है। ये एनुअल है तो हम मंथली भी कर लेंगे साथ में, कैसे करेंगे वो अभी वीडियो में बताएंगे आपको, तो इन तक देखिएगा। Repairs for month of April twelve thousand, ठीक है बच्चे, रिपेयर्स कितना है अप्रैल का, twelve thousand. Rent for April two thousand, licence insurance for the year twelve thousand. April month का हमें चाहिए, जो ईयरली है उनको मंथली कर लीजिएगा, क्लियर ना बच्चे। फिर है prepare a statement for April showing the fixed and variable cost per kilometre. तो दोनों का अलग अलग फाइंड आउट करना आपको, ठीक है। कॉस्ट शीट जैसे बनाते हैं ना वैसे ही बनाएंगे, इसके लिए स्टेटमेंट बनाएंगे हम, लेकिन अलग अलग फाइंड आउट करेंगे। तो ले लेते हैं एक ए फोर साइज पेपर। ये हमारे पास ए फोर साइज पेपर हमें बनाना है यहाँ पे ऑपरेटिंग कॉस्ट के लिए। ये आपका Operating Costing Question No.2, ठीक है। चलिए ये हम अमाउंट के लिए कॉलम यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं बच्चे।
ये कॉस्ट के लिए हो जाएगा, सॉरी कॉस्ट, और ये कॉस्ट पर किलोमीटर, ठीक है, operating cost पर किलोमीटर। तो सबसे पहले तो यहाँ पर ये लिख लीजिए कितने किलोमीटर उस मंथ में वो रन कर रहा है, तो वो है आपका थर्टी किलोमीटर, थर्टी थाउजेंड किलोमीटर बच्चे, ठीक है। अब बात आती है आपकी, सबसे पहले आप शो करते हैं क्या, स्टैंडिंग चार्जेस, ठीक है बच्चे। उसके बाद आप शो करते हैं क्या, वेरिएबल चार्जेस, ये भी क्लियर हो रहा होगा आपको। सबसे पहले वेजेस दिया है तो हम वेजेस शो कर देते हैं फोर थाउजेंड रुपीज़। वेजेस है तो हम यहाँ पे वेजेस दिखा देंगे कितना, फोर थाउजेंड। पेट्रोल एट थाउजेंड है, हम सबको पता है कि जो पेट्रोल होता है ना बच्चे, हम उसको नीचे शो करते हैं वेरिएबल में, ठीक है, एट थाउजेंड, ठीक। Original cost of vehicle depreciation, अगर पूरी मशीन पे, पूरी व्हीकल या कोई भी मशीन, तो मशीन पे या व्हीकल्स पे लगाते हैं तो यहाँ पर दिखाइएगा, एक पार्ट पे लगाते हैं, किसी व्हीकल और मशीनरी के एक पर्टिकुलर पार्ट्स पे लगाते हैं तो यहाँ पर हम शो करते हैं नीचे, ठीक है बच्चे। तो डेप्रिसिएशन किस पे लगाओगे, दो लाख का पच्चीस परसेंट, दो लाख है इसका ट्वेंटी फाइव परसेंट, इतना करोगे तो ये आप ईयरली आएगा डेप्रिसिएशन, कितना, पच्चीस हज़ार आएगा ईयरली डेप्रिसिएशन। फिर इसको डिवाइड बाई ट्वेल्व भी कर दोगे ना आप तो एक मंथ्स का आ जाएगा। ये पर एनम है, पच्चीस परसेंट जो दिया है ये पर एनम है बच्चा, ठीक है। तो जब आप इसको डिवाइड करेंगे ना डेप्रिसिएशन को तो ये आएगा आपका फोर वन सिक्स सेवन, कितना बच्चा, फोर वन सिक्स सेवन ये आएगा। मीन्स सिक्स सिक्स आ रहा था पॉइंट सिक्स सिक्स, तो मैंने लास्ट वाले सिक्स को सेवन कर दिया है, याद रखिएगा, ठीक है। और ज़्यादा कुछ नहीं करना था। नेक्स्ट देखते हैं, ये डेप्रिसिएशन हो गया। देन रिपेयर की बात करेंगे, ट्वेल्व थाउजेंड गिवन है तो हम रिपेयर शो कर देते हैं, रिपेयर इज ट्वेल्व थाउजेंड, ठीक है बच्चे। For April month, rent for April two thousand है तो रेंट यहाँ पर हम शो करते हैं, और अप्रैल का ही दिया है तो एज इट इज़ दिखा दीजिए पूरा टू थाउजेंड रुपीज़। लाइसेंस दिया है पर ईयर, ठीक है, फॉर द ईयर बारह हज़ार है लाइसेंस, बारह हज़ार एक साल का। देन डिवाइड बाई ट्वेल्व करिएगा, ट्वेल्व थाउजेंड लाइसेंस, और इधर ही दिखाते हैं तो बारह हज़ार, बारह हज़ार डिवाइड बाई बारह हज़ार करेंगे तो ये आ जाएगा आपका एक हज़ार बच्चे, sorry twelve months, twelve thousand divide by twelve months, तो वन मंथ्स का आएगा कितना, वन थाउजेंड रुपीज़ आपका इंश्योरेंस, ठीक है, इंश्योरेंस हो गया। और यहाँ पर और तो कुछ दिया ही नहीं है, ख़त्म करते हैं बात, सब हो गया है आपका। ठीक है बच्चे, टोटल करिए, इसका टोटल कर लीजिए पहले स्टैंडिंग चार्जेस का। चार चार आठ हज़ार ये हो जाएगा, आठ दो दस हज़ार, दस एक ग्यारह हज़ार, ग्यारह हज़ार एक सौ सड़सठ, eleven thousand one hundred sixty seven बच्चे टोटल आ गया, स्टैंडिंग चार्जेस का टोटल है ये। इसका टोटल कर लीजिएगा तो ये बारह और आठ हो जाएगा, तो ये बीस हज़ार हो जाएगा इसका वेरिएबल का टोटल। ठीक है बच्चे, अब इसका जब किलोमीटर निकालेंगे तो किलोमीटर कैसे निकालेंगे, ग्यारह हज़ार एक सौ सड़सठ को करिएगा divide by thirty thousand kilometre, तो ये जो कॉस्ट आ जाएगी बच्चा ये हो जाएगी cost, operating cost पर किलोमीटर। तो इसको जब थर्टी थाउजेंड से आप डिवाइड करते हैं ना बच्चे, तो ये आता है आपका point three seven double two, मैंने यहाँ पर लिख दिया है। ठीक है, आप इन सबको वन बाय वन करके लिख सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर लिख दिया point three seven double two, ये आपका इसका आ जाएगा। और इसका कितना आएगा बच्चे वो देखो आप, इस बीस हज़ार को जब आप डिवाइड करोगे थर्टी थाउजेंड से, बीस हज़ार divide by thirty thousand kilometre, ठीक है बच्चे, बीस हज़ार divide by thirty thousand kilometre जब आप करेंगे तो ये आएगा point six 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 करके कुछ आना है। मैं यहाँ पर इसको लिख देती हूँ point six six six, last वाले को आप सेवन कर सकते हैं, फोर डिजिट्स तक। जब आप इसका टोटल करेंगे ना बच्चे, इन दोनों का जब आप टोटल कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा ये, पहले तो टोटल कॉस्ट भी लिख लो आप, टोटल operating cost, देखिए टोटल operating cost बीस हज़ार है, ग्यारह हज़ार सड़सठ है। ठीक है बच्चे, तो बीस और ग्यारह कितना हो जाएगा, इकतीस हज़ार एक सौ सड़सठ, ये टोटल कॉस्ट आ जाएगी आपकी। और आई कैसे है, eleven thousand one hundred sixty seven plus twenty thousand जब आपने कर दिया तो आपका ये आ गया। ठीक है बच्चा, ये टोटल कॉस्ट आ जाएगी आपकी इस तरीके से, टोटल operating cost आएगी इकतीस हज़ार एक सौ सड़सठ। ठीक, अब आप जब या तो इसको डायरेक्ट क्या कर दीजिए, डिवाइड कर दीजिए पर cost, operating cost पर किलोमीटर फाइंड आउट करने के लिए क्या करिए, three one one six seven divide by thirty thousand कर दीजिए, तभी भी आ जाएगा आपका। कितना आएगा देखिए, इसको ऐड कर लेते हैं ना, ये दोनों हम फाइंड आउट कर चुके हैं। तो सात और दो कितना होता है नौ, छः दो कितना होता है आठ, फिर सात छः तेरह को तीन, छः तीन नौ एक दस। ठीक है बच्चे, एक के बाद पॉइंट है तो पॉइंट लगा दिया, तो ये कितना आ जाएगा one point one point zero three eight nine. कितना आ जाएगा बच्चा, one point zero three eight nine. ये आएगी आपकी operating cost पर किलोमीटर बच्चे, ये आ जाएगी one point zero three eight nine. बस इस क्वेश्चन को ऐसे ही आपको करना था। ठीक है, तो ये आपका वेरिएबल का इतना आ जाएगा, ठीक है बच्चे, और ये आपका इसका आ जाएगा वेरिएबल, ये वेरिएबल, ये स्टैंडिंग। तो इसी तरीके से इस क्वेश्चन नंबर टू को आपको सॉल्व करना था, ज़्यादा कुछ नहीं था, बहुत इजी क्वेश्चन था, बस वो अलग अलग उन्होंने कहा है तो इसलिए प्रॉब्लम हो सकती है। ज़्यादातर जो डेप्रिसिएशन होता है हम फ्लो फ्लो में क्या करते हैं ना, वेरिएबल में शो करते हैं, लेकिन वेरिएबल चार्जेस में डेप्रिसिएशन को हम कब शो करते हैं, जब वो एक स्पेयर पार्ट ऑफ मशीन या व्हीकल की बात करेगा डेप्रिसिएशन, तब यहाँ पर बात कर, तब यहाँ पर उसको शो करेंगे, पर्टिकुलर पार्ट्स पे कहेगा तो। लेकिन अगर पूरी उस मशीन पे डेप्रिसिएशन चार्ज हुआ है, उस व्हीकल पे चार्ज हुआ है, तो वो यहाँ पर हम शो करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर उसकी ओरिजिनल कॉस्ट पे चार्ज हुआ है तो हम यहाँ पर इसको शो करेंगे पूरा, ठीक है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। मुझे यकीन है मैं आपको अच्छे से समझा पाई होंगी, और अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं, समझ में आते हैं, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए। वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिटर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें आपको। कोई भी डाउट है, कोई भी क्यूरीज है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। किसी भी टॉपिक से रिलेटेड आपको कोई वीडियो चाहिए तो आप वो भी बता सकते हैं, और डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं आप मुझे इंस्टाग्राम पेज पर, वहाँ पर अपने क्वेश्चंस भी मुझे मुझे शेयर कर सकते हैं, ठीक है। मेरी पूरी कोशिश रहती है कि आपकी जितनी भी रिक्वेस्ट आ रही है मैं उनको फुलफ़िल करूँ। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you so much for watching this video.